So hello everyone, welcome back to my channel. तो bank privatisation को लेके एक छोटा सा अपडेट है और आप जानते हो कि bank privatisation को लेके जो भी अपडेट आता है मैं चैनल पे हमेशा शेयर करता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि इस टाइप का हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए। तो bank privatisation को लेके शॉर्ट शॉर्ट अपडेट है। अगर इस फाइनेंशियल के अंदर bank privatisation नहीं होता है, मतलब अगर ये एक या दो महीने के अंदर अगर इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर bank privatisation का कुछ Final Process नहीं होता है, then ये नेक्स्ट ईयर को शिफ्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर को डिसाइड होगा कि कौन सा bank privatisation होगा, कौन सा bank privatisation नहीं होगा। अगर इस फाइनेंशियल ईयर में ईयर में नहीं होता है तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में privatisation होगा और नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में फोर bank privatisation होगा। आप यहाँ पे बहुत सारे न्यूज अभी आ रहे। और अगर इस साल कुछ privatisation है तो, तो होता है तो यहाँ पे दो bank privatisation होगा। अगर नहीं होता है तो नेक्स्ट जो फाइनेंशियल ईयर होगा तो वहाँ पे गवर्नमेंट डिसाइड करेगा कि फोर बैंक को फाइन privatisation करने के लिए। अभी ऐसा न्यूज अभी आ रहा है, इसका कुछ मतलब कोई कंफर्मेशन नहीं है। मे भी दो बैंक हो सकता है, मे भी चार बैंक हो सकता है, मे भी नहीं भी हो सकता है, क्योंकि ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ, कह रहा हूँ कि आप जानते हो कि हर दिन कुछ ना कुछ चेंज होता है, अपडेट में बहुत सारे नया नया अपडेट आता है, चेंज होता है। मे भी हो सकता है, मे भी मे भी नहीं हो सकता है। तो देखते हैं क्या होता है। बस एक ज़्यादा privatisation को लेके ज़्यादा यहाँ पे कुछ नहीं है कहने के लिए। और बस चैनल को सब्सक्राइब करता हूँ। बस एक छोटा सा अपडेट था, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।